सूबे में बारिश का कहर लगातार जारी है। भारी बारिश के कारण कई जगह पर नदी नाले उफान पर है, जिसके चलते कई बार लोगों का जीवन भी मुश्किल में पड़ जाता है। ऐसा एक नजारा देखने को मिला है बिजनौर में, जहां पर एक नदी में वन विभाग के कर्मचारियों की कार ही फंस गई। हालांकि घटना में किसी की हताहत होने की खबर नहीं है।
नदी में फंसी कार की इस तस्वीर को देखकर सूबे में भारी बारिश और उससे पैदा हुए हालातों का अंदाजा लगाया जा सकता है। तस्वीरें बिजनौर की है। यहाँ भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं। फिलहाल स्क्रीन पर जो आप तस्वीरें देख रहे हैं ये है बढ़ापुर में बहने वाली नकटा नदी की। पहाड़ में भारी बारिश की वजह से नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है और अब ये आम जनजीवन के लिए चुनौती बनता जा रहा है। आम जन ही नहीं, सरकारी अधिकारी भी इसका शिकार बन रहे हैं। नदी के बहाव में वन विभाग के अधिकारियों की एक कार फंस गई, जिसे बड़ी मशक्कत के बाद नदी से बाहर निकाला गया।
पहाड़ों में हो रही भारी बारिश मैदानी क्षेत्रों में कहर बन करके टूट रही है। बात करें जनपद बिजनौर की, तो जनपद की सभी छोटी बड़ी नदी नाले उफान पर हैं। आज बढ़ापुर में नकटा नदी में अचानक तेज पानी आ जाने से वन विभाग की गाड़ी पानी के साथ बह गई है। गनीमत रही कि उसमें सवार जो अधिकारी और कर्मचारी थे उन्होंने गाड़ी से कूदकर अपनी जान बचाई। हालांकि बाद में गांव वालों की सहायता से जेसीबी से उस गाड़ी को निकाल लिया गया, लेकिन इसमें अच्छी बात यह रही कि किसी प्रकार की जान माल की हानि नहीं हुई। बात करें अगर शासन प्रशासन की, तो जनपद स्तर पर प्रशासन ने जनपद में बारिश को देखते हुए हाई अलर्ट घोषित किया है। नदियों के किनारे रहने वाले लोगों को चेतावनी दी गई है कि वो सुरक्षित रहें, सतर्क रहें। जो डूब के क्षेत्र हैं वहां के लोगों को वहां से हटा करके गांव के स्कूलों में, धर्मशालाओं आदि ऊंचे स्थानों पर रहने की व्यवस्था की गई है। आपदा प्रबंधन ने जगह जगह अपनी चौकियां बनाई हैं और किसी भी प्रकार की आपदा से निपटने की तैयारियां की हैं। हालांकि प्रशासन की पूरी तैयारियां हैं, लेकिन बारिश और बाढ़ ये इनके हाथ में नहीं है। उससे चौकस रहने के लिए, उससे सतर्क रहने के लिए आम जन को सतर्क रहना पड़ेगा।
हालांकि हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। वहीं गाड़ी में सवार विभाग के सभी कर्मचारियों ने पानी में कूदकर अपनी जान बचाई और इसके बाद कार को बड़ी मशक्कत के बाद बाहर निकाला गया। बारिश को देखते हुए पूरे जिले में हाई अलर्ट घोषित किया गया है। वहीं आम लोगों को नदी से दूर रहने की सलाह दी गई। Team news state.